तो अब लगता है कि ऐसा क्या हुआ फैस, किस बात ने परिशा किया, तुमने हाथ क्या उठा लिया मोहबबत से, मोहबबत ने कितनों पर हाथ उठा दे अच्छे खासे कामकाजी घर जा बैठे और निकमो ने लिख लिख कर कितना नाम कमा लिख तो कोई पूछे, कि ऐसा क्या हुआ फैस, जो जवानी मिलती है बरबाद होने को, उसमें खामकाज क्यों आजाद हो गए दो बातें की, चार शे लिखे, हमें तो ले डूबे और खुदाबाद हो गए तुम कहते हो नजर लौट गई थी तुमाई, चलो, ये भी माना जब किसी के जख्म नासूर बन गए होंगे, जमीर दुखने लगा होगा, शब्द छिल गए होंगे, इमान जुकने लगा होगा तब नजरे तैर गई होंगी सनम की आँखों से, यूँ अश्क किनारा कर गए, तुम निश्क में तिर पड़ गए, कि गिर पड़े तुम रो दिये, तुम रोने से कतराते थे हसते थे हालातों पर, तुम हसकर भी बच्ताते थे, किस बात में है राना ही मज़ब और धर्म ने जब बाट दिया इंसानों को, काट दिया दो तुकडों में और नाम दिया शैतानों को, वो बंदे नहीं थे, अल्ला के, वो काफिर थे, भक्त नहीं, वो भटके हुए मुसाफिर थे खुदा परस्त लोगों को जब खुदा नहीं मिला तो उन्होंने दिल बहुत छोटा कर लिया, छोटे दिनों से महबबत नहीं और उन्होंने क्या किया, महबबत को मार दिया जुबाँ खीच ली, शब्द काट दिये, सोच रॉन दी, जसम बाट दिये, कुचल कर चले गए जस्बाद सारे पैर महबबत पर भी पड़ गया फिर कहते क्या ना करते फैस, तुमने भी इंकार किया, जैसे थे जिन्दा तो थे, ये इश्क विश्क वेकार किया बड़ी जिल्लत है श्क, बड़ी हिम्मत करनी पड़ती है, इतनी इतनी खुशियों की भी कीमत भड़नी पड़ती है